एक कॉमन सवाल जो अक्सर पूछा जाता है कि वो कौन सा समय है जब हमें एक प्रोफेशनल की ज़रूरत है, हमें किसी counsellor से, Psychologist से, therapist से मिलने की अब नीड आ गई है। तो इस वीडियो में मैं उसी सवाल का जवाब देने वाली हूँ। देखिए, हम सभी के जीवन में थोड़े बहुत अप डाउन आते हैं, कुछ ऐसे मोमेंट्स आते हैं जब हम दुखी फील करते हैं, स्टक फील करते हैं, हमें समझ में ही नहीं आता कि क्या करना चाहिए। बट ये टेम्प्रेरी फेज़ होता है, थोड़े टाइम बाद हमें सॉल्यूशंस दिखाई देने लग जाते हैं। हम अपने पेरेंट्स से बात करते हैं, फ्रेंड्स से बात करते हैं, अपने मेंटर्स से बात करते हैं और वो कॉन्फ्लिक्ट या फिर वो जो भी पज़ल जिसमें हम फंसे हुए होते हैं वो सॉल्व हो जाती है और हम आगे नॉर्मल अपनी लाइफ अच्छी तरीके से जी सकते हैं। लेकिन अगर ये सब बहुत लंबे समय तक खिंच रहा है तब आपको वाकई एक counsellor से, therapist से मिलने की ज़रूरत होती है। तो मैं आपको वो 5 साइंस बताने वाली हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि अब वो सही वक्त आ गया है जब आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। पहला साइन जो है, जब आप ओवरवेलमिंग इमोशंस फील कर रहे हो, यानी कि आपको बहुत ही ज़्यादा किसी भी चीज़ का छोटी सी बात पर भी दुख महसूस हो रहा है और वो दुख कई दिनों तक लगातार जा ही नहीं रहा है। आपकी आँखों में बेवजह आँसू आ जाते हैं, बैठे-बैठे अच्छे खासे आप अपने परिवार में बैठे हैं, बातचीत हो रही है, लेकिन आपका मन ही नहीं लग रहा है, आपको एकदम से आँखें भर आ रही हैं, आपको कई बार घबराहट सी महसूस हो रही है, ऐसा लग रहा है कि जैसे दिल बहुत तेज़-तेज़ धड़क रहा है और आप अपने उस इमोशन को संभाल ही नहीं पा रहे हैं। कुछ लोगों को तो ये भी नहीं पता होता है कि आखिरकार वो ऐसा क्यों महसूस कर रहे हैं। छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आ जाना, छोटी-छोटी बातों पर बुरा मान जाना, ऐसा लगना कि जैसे सब लोग हैं वो आप ही को देख रहे हैं, आप ही के बारे में कुछ-कुछ बोल रहे हैं और कहीं भी किसी भी तरीके से मन ना लगना, किसी भी चीज़ में खुशी का महसूस ना होना, वो काम जो आप रोज़ाना करते थे लेकिन फिर भी उसमें मन नहीं लग रहा है और छोटी-छोटी बातें आपको ट्रिगर कर रही हैं, आपका मूड बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। कई बार खुश हैं तो इतने खुश हैं एक्सट्रीम लेवल तक, और कई बार छोटी सी बात भी आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही है, गुस्सा दिला रही है और आप आउट ऑफ कंट्रोल हो रहे हैं। तो समझ जाइए आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। दूसरा साइन, जब आप अपनी डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ को भी ऐसा लगे कि जैसे ये एक हैव टू वर्क हो गया कि मुझे करना पड़ेगा, मेरे को खुद को ही हर दिन अपने आप को धक्का देना पड़ेगा, चाहे वो सुबह उठने जैसा काम हो कि उठना भी ऐसा लग रहा है कि अरे सुबह हुई क्यों है, ये सुबह ना ही होती तो ज़्यादा अच्छा होता। आप जॉब करते हैं या आप घरेलू कोई भी काम करते हैं और उस काम को करने में भी आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, तो समझ जाइए आपके मन के अंदर कुछ ऐसी भावनाएँ हैं जो आपको परेशान कर रही हैं। आप अगर अपने फ्रेंड्स से मिलते थे, अब उनसे मिलना भी आपको अच्छा नहीं लगता, आपको टीवी प्रोग्राम देखना अच्छा नहीं लग रहा है, आपका कहीं भी किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है और आपको सब कुछ एक बहुत ज़्यादा बर्डन की तरह से लग रहा है, यानी कि आप अपने डेली लाइफ की जो एक्टिविटीज़ हैं उसे भी नहीं कर पा रहे हैं, आप सोशलाइजिंग नहीं करना चाहते हैं, तो समझ आइए आपके अंदर कुछ ऐसा है जो परिवार के बीच में रहकर भी, जो दोस्तों के साथ रहकर भी आपका मन उस उलझन को सुलझा नहीं पा रहा, तब आपको एक प्रोफेशनल की हेल्प की ज़रूरत है। तीसरा साइन, अगर आप अपने फिज़ीक से परेशान हैं या आपके मन में ऐसा है कि आप अपने आप को पसंद नहीं कर रहे हैं, कॉन्स्टेंटली आप अपने आप को मिरर में देखते हैं, आपको ऐसा लगता है कि आप मोटे हो गए हैं, आपकी झुर्रियाँ आ गई हैं चेहरे पर, आपके कभी नेक में आपको ज़्यादा पेन महसूस हो रहा है, कभी आपको ऐसा लग रहा है आपके लेग्स में बहुत ज़्यादा पेन है, कई बार आपको पेट में कुछ अनकंफर्टेबल फीलिंग्स महसूस हो रही हैं, आपके सर में अक्सर दर्द रहता है और अजीब सा एक बॉडी में एनर्जी ही नहीं है और ऐसा लगता है कि जैसे इस शरीर को आपको धक्का देना पड़ रहा है। अगर शरीर में इतनी अनकंफर्टेबल फीलिंग्स हैं, आप अपनी फिज़िकल हेल्थ से भी परेशान हैं और आपके मेडिकल रिपोर्ट्स जो हैं वो सारे ठीक आ रहे हैं, सारी पैथोलॉजिकल फाइंडिंग्स एब्सोल्युटली नॉर्मल हैं और आपको डॉक्टर बता चुके हैं कि आपको कोई भी शारीरिक दिक्कत नहीं है, तो वक्त आ गया है कि आपको अपने therapist से मिलना है। चौथा साइन है, अगर आपके पास सब कुछ है, आप फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं, आपके रिलेशनशिप अच्छे हैं, आप देखने में भी अच्छे लगते हैं, आपकी बॉडी भी हेल्दी है, लेकिन फिर भी आपका मन खुशी नहीं है, तभी भी आपको हर वक्त कुछ कमी खलती रहती है और कोई आपसे पूछता है तो आपके पास जवाब भी नहीं होता कि आखिर आपको प्रॉब्लम क्या है, आप किसी को एक्सप्लेन ही नहीं कर पा रहे हैं और फिर भी मन बस उदास सा रहता है। ऐसा लगता है कि जैसे आप ना किसी रॉन्ग जर्नी पर हैं, आपको अपनी लाइफ का पर्पस ही समझ में नहीं आ रहा है, एकदम कंफ्यूज्ड हैं, सब काम कर रहे हैं आप रूटीन के, बट वो खुश होकर ही नहीं कर रहे हैं, तो समझ जाइए कि आपको किसी से बात करने की ज़रूरत है और अब वक्त आ गया है कि आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। पांचवा, अगर आप किसी भी फियर से ग्रसित हैं, आपको फाइनेंशियल फियर्स हैं, जैसे कोई भी अनसर्टेनिटी आ गई है, आपको अपना जॉब खोने का डर है, रिलेशनशिप खोने का डर है, आपको एजिंग का डर है, आपको किसी भी चीज़ का डर है और हर समय मन में एक भय की स्थिति बनी रहती है, आपको समझ में ही नहीं आता है कि क्या करना है, और जबकि आपको पता भी है कि ऐसा कुछ गलत नहीं होने वाला, आप कुछ नहीं खोने वाले हैं, लेकिन एक अनजाना सा भय आपको लगा रहता है और आपको समझ में ही नहीं आता है कि क्या हो रहा है। इसके अलावा और भी ये रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि किसी की जॉब अगर अभी चली गई है और उसको अभी एकदम से जॉब नहीं मिली है तो वो वाला फ़ेज़ उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। किसी के बच्चे हैं उसके अकॉर्डिंग नहीं चल रहे हैं तो इस बात की ही टेंशन हो रही है, या घर में फैमिली है, जॉइंट फैमिली में एडजस्टमेंट के इश्यूज़ आ रहे हैं और समझ में नहीं आ रहा है, आप अपनी तरफ से एफ़र्ट्स कर रहे हैं लेकिन फिर भी वहाँ पर एफ़र्ट्स का कोई रिज़ल्ट आपको दिखता हुआ नहीं मिल रहा है और आपको लग रहा है कि बहुत दिन हो गए, 10 दिन 15 दिन हो गए हैं, लेकिन कोई सुन ही नहीं रहा है और आप बिल्कुल पज़ल्ड हो गए हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करना है, तभी भी आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत है। इसके अलावा और भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं। मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि जब भी आपको ऐसा लगे कि आपने अपने एफर्ट्स डाल लिए हैं लेकिन फिर भी आपकी लाइफ वापस से नॉर्मल नहीं हो रही है, तो वो छोटे से छोटा कोई भी कारण आपको किसी बड़ी परेशानी में डाल सकता है। तो आपको समय रहते ही एक अच्छा स्टेप लेना होता है और आपको प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत होती है। जब आप प्रोफेशनल से अपने मन की बात कहते हैं तो आपका प्रोफेशनल आपको एम्पैथी के रिस्पॉन्स से एक्सेप्ट करते हैं और वो आपको एक्सेप्ट कर कर आप ही की मदद से कस्टमाइज सोल्यूशन की तरफ आपका फोकस शिफ्ट कर देते हैं, क्योंकि सारे सॉल्यूशंस आपके ही पास होते हैं, लेकिन वो जो इमोशंस के क्लाउड हैं जहाँ पर हम स्टक कर गए हैं तो उससे हमें क्लैरिटी नहीं आती है। जैसे आप एक रास्ते पर पहले बहुत बार जा चुके हैं, लेकिन अगर आज कोहरा है तो आपको विजिबिलिटी नहीं होगी, उसी रास्ते पर चलने का आपको कॉन्फिडेंस आएगा ही नहीं। बस आपका जो Psychologist है, आपके counsellor हैं, वो उस कोहरे को छांटने में आपको मदद करते हैं और आपको मोटिवेट करते हैं कि कैसे आपको एक एक स्टेप आगे लेना है और आप उस रास्ते पर परफेक्टली चल सकते हैं और वापस अपनी नॉर्मल लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको ये समझने में ज़रूर मदद करेगा कि कब हमें प्रोफेशनल हेल्प देखनी चाहिए। और अगर आपको लगता है कि आपके आसपास कोई ऐसे लोग हैं जो ये वीडियो देखकर अपनी लाइफ के लिए एक अच्छा डिसीजन ले सकते हैं और जिन भी कंडीशंस में वो है उन कंडीशन से आप उन्हें बाहर आने में मदद करना चाहते हो, तो इस वीडियो को आप उन तक ज़रूर पहुंचा दें। Stay connected.